तो गाइज मेरे पास आ चुका है यहाँ पे लॉजिटेक की तरफ से आने वाला G102 यहाँ पे वायर्ड माउस, जो कि यहाँ पे व्हाइट कलर वेरिएंट में मैंने ऑर्डर किया था। और यहाँ पे देख सकते हो काफी बढ़िया लग रहा है, क्योंकि यार इस पे जो RGB का यहाँ पे लाइट वाला स्ट्रिप लगा है वो काफी ज्यादा बढ़िया लगता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो लुक है वो यहाँ पे लॉजिटेक का वायरलेस माउस जो कि G304 है उससे काफी ज्यादा सिमिलर है। बस इसमें जो है आपको दो कलर वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। व्हाइट वाला हमेशा यार आउट ऑफ स्टॉक रहता है। यहाँ पे काफी बढ़िया मेरे को डील मिल गई। इसके बारे में पूरे इन डेप्थ वीडियो में मैंने आपको सारी की सारी चीजें बता दी है। unboxing करेंगे, सबसे पहले जानेंगे इसके क्लिक्स के बारे में, और साथ ही में एक छोटा सा कंपैरिजन मैंने अपने वायरलेस वाले माउस के साथ में कंपेयर किया है जो कि लॉजिटेक का यहाँ पे G304 है। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले यार फटाफट से हमारे सब्सक्राइबर को यहाँ पे बढ़ा के हंड्रेड के आसपास पहुंचा दो और वीडियो को यार लाइक कर दो। और चलो शुरू करते हैं। तो गाइस कैसे हो आप सभी लोग, यहाँ पे देख सकते हो Logitech G12 LightSync वाला गेमिंग माउस हमारे पास आ चुका है और इसका फटाफट से अभी unboxing करेंगे, लेकिन उससे पहले फटाफट से देख लेते हैं कि यहाँ पे जो है कौन कौन से इसके स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो यार इसकी प्राइसिंग जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने इसे अमेज़न से ऑर्डर किया और 1.1 के के आसपास का ये देखने को मिलता है, 1146 के आसपास। और इसका स्टॉक बहुत ही ज्यादा कम रहता है, तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कि जब भी आप लो तो थोड़ा सा इसे चेक करते रहो, अदरवाइज ये स्टॉक आउट हो जाता है। और यहाँ पे देख सकते हो काफी बढ़िया, सबसे बढ़िया बात ये है कि एक तो व्हाइट कलर में है और मेरे को व्हाइट काफी बढ़िया लगा था। ब्लैक कलर में ये काफी मतलब अवेलेबल रहता है, तो वो आप कभी भी ले सकते हो। और ये लाइट सिंक वाला है वर्जन, तो इसमें आपको बढ़िया सा RGB देखने को मिलेगा, ये एक बढ़िया चीज है। और बाकी यहाँ पे देख सकते हो की फीचर्स में क्या बता रखा है, RGB बता रखा है। और यहाँ पे गेमिंग ग्रेड सेंसर मिलता है, मतलब कि जो लॉजिटेक के सेंसर्स होते हैं गेमिंग वाले वो काफी बढ़िया होते हैं। और ये देख सकते हो ये वाला माउस भी काफी बढ़िया है, यहाँ पे G304 है, तो ये मतलब काफी ज्यादा बढ़िया है। और ये थ्री के के आसपास का था, तीन हजार के आसपास, तो ये ज्यादा मतलब बेटर है। बट स्टिल अगर आपको एंट्री पॉइंट के लिए लेना है तो ये वाला काफी बढ़िया माउस हो जाता है अपने आप में। और ये ऑब्वियसली वायर्ड है और ये वाला तो वायरलेस है वैसे। तो फटाफट से इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं कि पूरा इसका कंटेंट क्या है। और एक और चीज मैं आपको दिखा दूं, ये इससे पहले देख सकते हो कि ये ब्लैक वाला है जो कि यहाँ पे इस वक्त 1.5K के आसपास के देखने को मिल रहा है, और ये वाला 1.1 के आसपास का देखने को मिल रहा है। तो ये मतलब काफी मेरे को वियर्ड सी बात लगी कि ये सस्ता क्यों है, वो महंगा क्यों है। बट स्टिल आपको जो भी पसंद हो मैं सारे के सारे लिंक जो है नीचे प्रोवाइड कर दूंगा। इवन मैं आपको इसका भी लिंक दे दूंगा। और ये देख सकते हो कॉस्मिक बाइट का भी है जिसमें गेमिंग ग्रेड सेंसर है, इसका भी दे दूंगा, वायरलेस है। एंड ये स्टिल ऑब्वियसली ये मेरा वाला जो है ये गेमिंग ग्रेड सेंसर के साथ ये भी काफी बढ़िया माउस है, वायरलेस में काफी मतलब एंट्री पॉइंट के लिए बहुत तगड़ा माउस है। तो ये सारे के सारे लिंक्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा। फटाफट से चलो अब इसकी unboxing कर लेते हैं। और यहाँ पे कुछ नहीं, बॉक्स तो इसका काफी ज्यादा यहाँ पे सिंपल है। फटाफट से पहले इसे काट लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसका छोटा सा बॉक्स है अंदर, इसको साइड करते हैं। एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो G102 और ये लाइट सिंक गेमिंग माउस है। ये कुछ इस तरीके का बॉक्स पे आपको देखने को मिलता है ग्राफिक्स, और पीछे ये सारी की सारी चीजें मेंशन्ड है। एंड यहाँ पे इसका प्राइसिंग लिखा हुआ है one point nine nine five, तो मतलब एक हज़ार नौ सौ पंचानवे के आसपास लिखा हुआ है, जो कि आपको ऑब्वियसली एक हज़ार एक सौ के आसपास देखने को मिलेगी। And it is also made in China, तो ये थोड़ी सी वियर्ड बात है, बट स्टिल काफी मतलब बढ़िया माउस हो जाता है। फटाफट से अभी इसे खोल लेते हैं यहाँ पे और ये इसका सील हमने काट दिया है। एंड then अब देख लेते हैं कि अंदर इसका क्या है। और ये एक और चीज़ की 8000 डीपीआई है इसमें, तो मतलब ये भी काफ़ी बढ़िया है। एंड then यहाँ पे छह प्रोग्रामेबल बटन्स हैं, ये भी काफ़ी बढ़िया है। एंड then सबसे बढ़िया बात यह है कि लॉजिटेक का सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिलता है, तो वो अपने आप में काफ़ी बढ़िया बात हो जाती है। और इसे निकालते हैं यहाँ पे, तो ये कुछ सिंपल सा ही यहाँ पे पैकेजिंग है इसकी, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। एंड ये सारे बॉक्स के कॉन्टेंट्स हैं, तो आप देख सकते हो ये लॉजिटेक का एक I guess यहाँ पे आप देख सकते हो ये कुछ पेपर वर्क्स हैं, काफी बढ़िया है। और यहाँ पे ये लॉजिटेक का स्टिकर है बेसिकली। और ये रहा हमारा प्यारा सा माउस जो कि वायर्ड है, काफी बढ़िया है। और यहाँ पे ये देख सकते हो, बस बाकी कुछ भी नहीं है, ये पेपर वर्क है। तो इन सारी चीजों को कर देते हैं साइड में, साइड हो गया। एंड then यहाँ पे देख लेते हैं कि ये हमारा माउस किस तरीके का दिखता है। तो यहाँ पे यार इसका कलर वगैरह काफी बढ़िया लग रहा है देखने में तो। और आप देख सकते हो कि ये ऑब्वियसली इसी की तरह दिखता है, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम, बस फर्क ये है कि ये वायरलेस हो जाता है एंड then ये जो है व्हाइट कलर का वायर्ड हो जाता है। और गेमिंग सेंसर्स में भी काफी डिफरेंस है, इसके सेंसर काफी बढ़िया है, बट इसके सेंसर थोड़े से मतलब इससे वीक होंगे, बट स्टिल इतने भी वीक नहीं कि मतलब आपको काफी बेकारी परफॉर्मेंस देंगे। जितने भी बाहर के माउसेज होते हैं इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट आप कह सकते हो कि यही देगा। तो ये देख सकते हो कितना ज्यादा इसमें सिमिलैरिटी देखने को मिलती है आपको। एंड then चलो इसे फटाफट से अब लगा देते हैं। इसमें मैंने अभी वायरलेस कनेक्ट कर रखा है तो इसे करते हैं ऑफ और यहाँ पे इसे निकाल लेते हैं। एंड then इसे निकालते हैं और फटाफट से अब इसे लगा देते हैं यहाँ पे। अभी तो मैंने इसमें कोई सॉफ्टवेयर नहीं डाल रखा है मतलब लॉजिटेक का, बट स्टिल आप लोग डाल के ट्राई कर सकते हैं। अभी देखेंगे इसमें और ये देख सकते हो, वाओ कितना मतलब तगड़ा लग रहा है। अगर मैं थोड़ा सा लाइट को यहाँ पे ऑफ कर दूं तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे कितनी मतलब कितना ज्यादा बढ़िया लुक आता है इसका। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं चला के देख लेता हूँ। अभी डीपीआई इसकी काफी ज्यादा कम है, थोड़ा सा मैंने इसे फास्ट किया। हाँ तो ये मतलब काफी बढ़िया यहाँ पे देख सकते हो, बहुत बहुत ज्यादा स्मूथ, कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है अभी मेरे को। अगर आपको डेली टास्क करने तो, तो काफी बढ़िया से हो ही जाएगा, बट स्टिल गेमिंग सेंसर है तो वो गेमिंग के लिए काफी बढ़िया यहाँ पे देखने को मिलता है। और ऑब्वियसली यार यहाँ पे लाइट सिंक है तो इसकी लाइटिंग जो है वो काफी ज्यादा तगड़ी तरीके से देखने में मिलती है, आप देख सकते हो। और ये RGB भी है, मतलब एक कोई सिंगल लाइट नहीं है। और लाइट सिंक का ये मतलब होता है कि यहाँ पे जो लाइट चेंज होगा उसमें आपको काफी ज्यादा मतलब फ्लूइड एक कह सकते हो कि ट्रांजिशन देखने को मिलेगा। मतलब कई बार क्या होता है कि बहुत ज्यादा मतलब एकदम से चेंज होता है ऐसे फट फट फट, तो वो काफी बेकार सा लगता है। ये इसके दो मैक्रोज हैं, ये बाय डिफॉल्ट आगे और पीछे करने के लिए होते हैं। जैसे क्रोम पे आप पेज आगे जा सकते हो, पीछे जा सकते हो। ये इसका डीपीआई बटन है, स्क्रॉल व्हील है। स्क्रॉल व्हील थोड़ा सा यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं तो इसमें थोड़ा सा रेजिस्टेंस है। और अगर मैं इस चीज की बात करूँ तो इसमें हल्का सा कम है कंपेयर टू दिस, इसका रेजिस्टेंस हल्का सा कम है, जो कि मतलब मेरे को डिसेंट लगता है। ऑब्वियसली थोड़ा सा इसमें हल्का सा रेजिस्टेंस ज्यादा है, बट स्टिल कोई मतलब दिक्कत वाली बात नहीं है। कई लोगों को रेजिस्टेंस ज्यादा पसंद आता है, मतलब काफी मतलब डिसेंट ही लगा मेरे को। और बाकी ऑब्वियसली डिजाइन तो मतलब एकदम बिल्कुल कॉपी कैट है, तो ये मतलब काफी मेरे को बढ़िया लगा। तो चलो गाइज एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि आखिर इस माउस के बटन्स की क्लिकीनेस कैसी है, साउंड कैसा है और टैक्टाइल है कि नहीं। तो फटाफट से आप देख सकते हो, मैं थोड़ा सा माइक के पास ले आता हूँ। ये प्राइमरी बटन जो लेफ्ट बटन है, फटाफट से इसे क्लिक करते हो देखते हैं। तो मतलब एक अच्छा सा टैक्टाइल फील जो है हाथ में यहाँ पे काफी बढ़िया से महसूस होता है, देख ही सकते हो आप लोग। और ये है राइट साइड का बटन, ओके एंड अब ये देख लेते हैं जो साइड के बटन है यहाँ पे। तो ये हल्के से मेरे को थोड़े से कम टैक्टाइल लगे। बट स्टिल मतलब ऐसा कोई आ, नहीं है कि मतलब इसकी वजह से आप इसे यूज़ करना बंद कर दो because मतलब डिसेंट है कोई बहुत बहुत तगड़े क्लिक्स नहीं है बट स्टिल मतलब काफ़ी बढ़िया लगे मेरे को। एंड अब स्क्रोल व्हील का एक बार देख लेते हैं साउंड। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था इसमें काफ़ी मतलब ज़्यादा रेजिस्टेंस मिलता है देखने को। मतलब ऐसा बहुत ज़्यादा तो नहीं बट स्टिल मेरे जो लॉजिटेक G-304 है वायरलेस वाला माउस उससे थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है। एंड इसका क्लिकिंग साउंड देख लेते हैं। और डीपीआई का भी स्विच जो है काफ़ी बढ़िया से साउंड प्रोड्यूस करता है। तो मतलब ओवरऑल मेरे को काफ़ी डिसेंट लगा। मतलब मेरा यहाँ पे देख सकते हो, ये लॉजिटेक का जो वायरलेस वाला माउस है मेरे पास तो इसके जो साउंड्स आते हैं मतलब ये काफ़ी मतलब बढ़िया लगते हैं मेरे को। ये देख सकते हो, ये जो इसके मैक्रोज कीज हैं, वो भी काफ़ी बढ़िया साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं। और इसका ये जो स्क्रोल व्हील है, ये भी काफ़ी बढ़िया देता है साउंड। और इसके जो लेफ्ट और राइट बटन है, ये भी काफ़ी बढ़िया साउंड क्लिक करते हैं। तो ओवरऑल मेरे को काफ़ी मतलब डिसेंट लगा है अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से तो मतलब काफ़ी ज़्यादा बेटर है। और आप चेक कर सकते हो उसे फटाफट से। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया मेरे को टेक्टाइल फील लगी एंड क्लिकीनेस भी काफ़ी बढ़िया है इसका। तो गाइस देख सकते हो ये है इनका लॉजिटेक जी हब वाला सॉफ्टवेयर जहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो। बस आपको लिखना क्या है कि लॉजिटेक जी हब सॉफ्टवेयर यहाँ पे आप देख सकते हो विंडोज़ के लिए आ जाएगा मैक ओएस के लिए आ जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर लिया है, मैं इसे खोल लेता हूँ फटाफट से। और आप देख सकते हो ये रहा एंड इसे मैंने खोल लिया है। और खोलते ही कुछ इस तरीके का यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जिसमें जो भी आपके माउस रहेंगे वो ये डिटेक्ट कर लेगा जब भी आप कनेक्ट करोगे। तो मेरे को एक से दो बार ट्राई करना पड़ा था, एक बार सॉफ्टवेयर भी काटना पड़ा था। तो आप ट्राई कर सकते हो इस यूएसबी को दोबारा से निकालना, दोबारा से डालना। अगर नहीं होता है इनकेस तब के लिए बोल रहा हूँ, अदरवाइज ये फर्स्ट टाइम में ही डिटेक्ट कर लेना चाहिए। एंड आप देख सकते हो कि ये रहा लाइट सिंक वाला माउस। इस पर क्लिक करते ही आपको सारे के सारे सेटिंग्स जो है इस माउस से रिलेटेड देखने को मिल जाएंगे। तो इस चीज को मैं यहाँ पे रख देता हूँ दिखाने के लिए, डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। और देख सकते हो यहाँ पे तीन चीजें लिखी हुई है, ये प्रीसेट है, फ्री स्टाइल है एंड then animation है। तो यहाँ पे सबसे पहले प्रीसेट जो इनका खुद का डिफॉल्ट वगैरह प्रीसेट है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। सबसे पहले ऑफ कर दिया तो इसकी सारी की सारी लाइटिंग ऑफ हो जाएगी ऑब्वियसली। फिक्स्ड कर देंगे तो जो भी हम कलर चाहें तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी देख सकते हो ये वाला कलर है एंड then यहाँ पे मैंने ये कर दिया कुछ ब्लू टाइप का एंड then ये वॉयलेट पे शिफ्ट कर रहा हूँ एंड then ये रेड पे शिफ्ट कर दिया इसे। तो देख सकते हो कितना ज्यादा मतलब इसका कलर भी काफी वाइब्रेंट है। ऐसा नहीं है कि मतलब आपको फीकी फीके कलर से मिल रहे हैं फेडेड टाइप के, ऐसा नहीं है। तो मतलब काफी ज्यादा वाइब्रेंट कलर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैं कोई भी चेंज कर सकता हूँ। अगर आपको एक फिक्स मतलब अपने डेस्कटॉप सेटअप से मतलब मिलता जुलता रखना तो वो भी आप कर सकते हो ऑब्वियसली। एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ग्रीन कलर है तो काफी बढ़िया लग रहा है, येलो एंड then ये रेड। तो ये एक चीज है। दूसरी चीज यहाँ पे देख सकते हो कि फिक्स्ड के बदले हम साइकिल वाला भी कर सकते हैं, तो ये एक साइकिल में रिपीट टाइप का होगा एंड then ये सारे के सारे जो है कलर्स को रिपीट करेगा। रेट यहाँ पे आप लोग सेट कर सकते हो कि आ, कितनी फास्ट होगा कितनी धीरे होगा। ये देख सकते हो कि मैंने थोड़ा ज्यादा तेज कर दिया वन थाउजेंड मिली सेकेंड, तो ये भी है। और ब्राइटनेस भी आप लोग कर सकते हो, ये नहीं कि मतलब काफी ज्यादा ब्राइटनेस था, मतलब एक एक चीज इसमें काफी ज्यादा आपको जो है डिटेल में कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो ये काफी मतलब मेरे को बढ़िया चीज लगी कि काफी ज्यादा डिटेल में है और इस चीज का प्राइसिंग भी काफी ज्यादा नहीं है, मतलब वन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज में आपको देखने को मिलता है लॉजिटेक की तरफ से। तो ये काफी बढ़िया चीज है। एंड देन सबसे पहले तो मैं इसको ब्राइट कर लेता हूँ, अदरवाइज ये काफी अच्छा नहीं लग रहा। एंड देन उसके बाद आपको ब्रीदिंग का मिलता है देखने में, तो कुछ इस तरीके से ब्रीदिंग की लाइट जलेगी। एंड देन कलर आप सेलेक्ट कर सकते हो ऑब्वियसली, और जैसे अभी ये वाला हो रखा है। और यहाँ पे कलर वेव भी देखने को मिलता है जो कि इनका अगला प्रीसेट है। उसके बाद कलर ब्लेंड है, ये भी काफी बढ़िया है। एंड देन स्क्रीन सैम्पलर करके कुछ है, तो ये मेरे को अभी आइडिया नहीं है, कुछ भी आइडिया नहीं है कि ये क्या है और ये क्यों कुछ इस तरीके से हो रहा है। तो अगर आपको आइडिया है तो नीचे कमेंट में बताना। एंड देन uh, सबसे पहले तो इसे ये कुछ दूसरा कर लेते हैं। एंड देन ये फ्री स्टाइल है आपका कि यहाँ पे आप ऑब्वियसली खेल सकते हो, देख सकते हो कि कौन कौन सा आपको लगाना है, किस तरीके से करना है। और यहाँ पे मेरे ख्याल से आप खुद की ये इफेक्ट वगैरह भी क्रिएट कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे एनिमेशन आ जाता है जहाँ पे ओशन वेव टाइप का एक एनिमेशन आपको देखने को मिलता है, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड देन ओशन वेव के बाद है रेड व्हाइट एंड ब्लू कुछ करके। एंड देन उसके बाद आपको देखने को मिलता है वर्टिकल करके, तो उसमें भी आप लोग ये बाउंस वगैरह कुछ ये मतलब सारे के सारे सेटिंग्स है ऑब्वियसली आप लोग खेल सकते हो, देख सकते हो कौन सा बेस्ट आपको जमता है। एंड देन आप उसके हिसाब से कर सकते हो, स्पीड को भी कम ज्यादा कर सकते हो। ये मैंने काफी ज्यादा तेज कर दिया है, देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से ये हो रहा है। एंड देन एक और अच्छी चीज लगी मेरे को इस चीज की कि फ्री स्टाइल में आई गेस यहाँ से आप लोग ऐड न्यू फ्री स्टाइल करने के बाद यहाँ पे मतलब आई गेस चेंज वेंज कर सकते हो ये सारे कलर्स वगैरह। अब जैसे मैं अगर थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करूँ तो ये देख सकते हो कि एक साइड से मतलब वो कलर हो गया। अब जैसे ये रेड टाइप का मैंने कर दिया एक साइड से, इस वाले पे गया तो मतलब यहाँ से मैं कोई दूसरा कलर यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो मतलब कुछ इस तरीके से आप लोग प्ले कर सकते हो। एंड देन इसको मैं हटा देता हूँ। तो मेरे को तो यार मतलब इनके खुद के प्रीसेट काफी बढ़िया लगे, जैसे ये जितने भी ब्रीदिंग वाले हो गए एंड देन कलर वेव वाला हो गया। सबसे बढ़िया तो मेरे को डिसेंट यही लगा कि मतलब इसमें काफी बढ़िया तरीके से अपने आप ही हो जाएगा। तो मतलब ये इसके सॉफ्टवेयर का सारा का सारा फीचर है, आप काफी ज्यादा मतलब बढ़िया तरीके से देख सकते हो, टाइम बिता के ट्राई कर सकते हो सारी की सारी चीजें। एंड देन आप लोग बताना कि मतलब इसका रिव्यू कैसा लगा आप लोगों को। और इस वाले माउस का मैं नीचे लिंक दे दूंगा, वहां से आप ऑब्वियसली परचेज कर सकते हो। और बाकी सारे माउसेस का भी दे दूंगा, जैसे ये देख सकते हो G-304 और 305 जो है ये काफी बढ़िया वायरलेस माउस हो जाता है, मतलब एक प्राइस एंट्री अगर 3000 की बात करें तो उसमें। और दूसरे भी मैं आपको दिखा दूंगा जो लॉजिटेक की तरफ से एंड देन दूसरी कंपनीज की तरफ से भी है। तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मिलता हूं अगली वीडियो में।